अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं आपका मेंटोर एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ और हमारा ये illustrator की जो है वो सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो जो मैंने बनाई थी वो भी आप देख सकते हैं, वो इंट्रोडक्शन था adobe Illustrator सीसी का। और उस फर्स्ट वीडियो में मैंने बताया था इसके कौन-कौन से टूल्स होते हैं, इसके नाम बताए थे मैंने, और इसके ये जो राइट पे जो पैनल है उसकी थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दी थी, और जो इसके अंदर किस तरीके से आप फाइल जो है ओपन कर सकते हैं और कौन-कौन से साइजेस होते हैं आपके पास, उसकी मैंने थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन दी थी आपको। और Selection Tool का भी मैंने बताया था कि किस तरीके से आप जो पाथ ड्रॉ करेंगे एक स्क्वायर के पे मैंने एग्जांपल दी थी, और उसको किस तरीके से उसको रिसाइज़ कर सकते हैं, उसको रोटेट कर सकते हैं, और किस तरीके से उसको कॉपी कर सकते हैं शॉर्टकट की के ज़रिए। तो ये सारी इंफॉर्मेशन मैंने पहली वीडियो में दी थी, जिन्होंने नहीं देखी है वो ज़रूर देखें। और ये हमारी सेकंड वीडियो है, तो हम शुरू करते हैं कुछ नए टूल्स के साथ। तो आज जो मैं आपको टूल बताने वाला हूँ, Selection Tool हमने कर लिया था। अब उसके बराबर में ही अगर देखें तो उससे बिल्कुल मिलता जुलता ही एक और टूल है, लेकिन ये कहलाता है डायरेक्ट Selection Tool। अब Selection Tool और डायरेक्ट Selection Tool में क्या फ़र्क है वो मैं आज आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम एक कोई पाथ ले लेते हैं या कोई ऑब्जेक्ट ले लेते हैं। तो मैंने Shape Tool को सिलेक्ट किया है। Shape Tool में भी काफ़ी ऑप्शन है आपके पास, जिसमें रेक्टेंगल टूल है, राउंडेड रेक्टेंगल टूल है, एलिप्स टूल है, पॉलीगॉन टूल है, स्टार टूल है और फ्लेयर टूल है। तो सबसे पहले हम जो है वो रेक्टेंगुलर टूल पे आपको मैं दिखाऊंगा कि किस तरीके से डायरेक्ट सिलेक्शन जो हमारा टूल है वो किस तरह वर्क करता है। क्योंकि मैंने Selection Tool का ऑलरेडी डिफाइन कर दिया था। अब मैंने एक शिफ्ट की की के ज़रिए एक स्क्वायर मैंने क्रिएट किया है। इसको आपको पता है ये पाथ होते हैं इसके टॉप पर, और जो कॉर्नर वाले आपको चार पॉइंट्स नज़र आ रहे हैं वो इसके एंकर होते हैं। अब आप देख सकते हैं ये एक परफेक्ट स्क्वायर है जो मैंने शिफ्ट की की से ड्रॉ किया है। अब मैंने डायरेक्ट Selection Tool select किया है। अब आप देखें कि इसके जो एंकर पॉइंट्स है उस पर जब हम Selection Tool यूज़ करते थे तो वो आपको जितना बड़ा स्क्वायर आप उसको ट्रांसफॉर्म कर सकते थे, रोटेट कर सकते थे।
और उसको जो आप जो भी उसकी शेप चेंज कर सकते थे, मतलब कि छोटे बड़े में आप उसकी शेप चेंज कर सकते थे, लेकिन पॉइंट जो इसके एंकर पॉइंट से उसकी शेप चेंज नहीं कर सकते थे। लेकिन डायरेक्ट Selection Tool से हमें ये फ़ायदा है, अगर हमने सिर्फ एक पॉइंट को सिलेक्ट किया है, यानी एक एंकर को सिलेक्ट किया है और उसको हम मूव कराते हैं, तो ये देखें हम इसकी पूरी की पूरी शेप जो है वो चेंज कर सकते हैं। Selection Tool क्या करता था, सिर्फ उसका साइज बड़ा या छोटा करता था, उसको स्क्वायर से रेक्टेंगल बना सकता था, उसके मिड से पॉइंट आप बड़े छोटे कर सकते थे, लेकिन आप ट्रांसफॉर्म आप उसको रोटेट कर सकते थे, लेकिन उसके सिंगल पॉइंट्स के ज़रिए आप उसका शेप नहीं चेंज कर सकते थे। ये जो काम करता है ये आपका डायरेक्ट Selection Tool करता है। आप कोई भी पॉइंट सेलेक्ट करें और इसको कहीं भी ड्रैग करके ले जाएं तो ये इसका शेप चेंज कर देगा, मतलब कि कोई नया पाथ क्रिएट कर देगा। जितने भी आपके पास पॉइंट्स हैं आप उसको सिलेक्ट करके कहीं भी ड्रैग करके आप उसको रिलीज करेंगे। ये देखें, ये अगर एंकर आ रहा है आपके पास, आपने इसको सिलेक्ट कर लिया है। मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से सिलेक्ट होगा। यहाँ से आपने इसको सिलेक्ट कर लिया है और ये ड्रैग करके चेंज कर दिया है। तो इससे आप बहुत डिफरेंट डिफरेंट शेप जो है वो और पाथ जो है वो आप क्रिएट कर सकते हैं। Direct Selection Tool direct anchor point को सिलेक्ट करता है और न्यू शेप क्रिएट करने में मदद करता है। तो ये है कि ये डिफरेंट है जो Selection Tool और डायरेक्ट Selection Tool में। Selection Tool एंकर पॉइंट को सिर्फ एंकर पॉइंट को सिलेक्ट नहीं करता, वो ओवरऑल पूरे पाथ की सिलेक्शन करता है। और डायरेक्ट Selection Tool जो है ये आपको एंकर पॉइंट की सिलेक्शन देगा। तो ये डिफरेंस है। जब हम ज़्यादा ऑब्जेक्ट बनाएंगे और ज़रूरी नहीं है हमें बिल्कुल ही एग्जैक्ट रेक्टेंगल या एग्जैक्ट सर्कल चाहिए हो, कभी कभार हमें पॉइंट्स पे आ, मैं आपको एलिप्स टूल पे भी इसकी एग्जांपल दे देता हूँ। शिफ्ट दबा के मैंने ये एलिप्स टूल से मैंने एक सर्कल ड्रॉ किया है। अब मैं आता हूँ, अगर मैं इस पर Selection Tool यूज़ करता हूँ तो या तो मैं सिर्फ इसको मूव कर सकता हूँ, या तो मैं इसका साइज़ छोटा या बड़ा कर सकता हूँ, या साइड से मैं इसका साइज़ छोटा या बड़ा कर सकता हूँ। तो मेरे पास ये लिमिटेड ऑप्शन है। लेकिन अगर मैं डायरेक्ट Selection Tool से इसके एंकर पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ तो ये देखें मेरे पास दो हैंडल आ गए हैं। अब ये हैंडल क्या होते हैं, इसको illustrator की ज़बान में अगर आप बोलें तो इनको हैंडल्स बोलते हैं, कर्व हैंडल्स कहलाते हैं ये। अब ये जो हैंडल है आपको राइट साइड पे जो नज़र आ रहा है ये इस कर्व का हैंडल है, और ये जो हैंडल है ये लेफ्ट साइड के कर्व का हैंडल है। अगर मैं इस पे हैंडल पे क्लिक करके इसको मूव करता हूं तो ये देखें ये अलग कर्व आपका बेंड होगा जिसका असर दूसरे कर्व पे भी पड़ेगा। अगर मैं इस हैंडल को क्लिक करता हूं और मूव करता हूं तो इसका रिवर्स काम करेगा। मैं किसी भी पॉइंट पे क्लिक करूंगा उसके दो हैंडल होंगे, मैं किसी को भी मूव करा के एक नया पाथ डिफाइन कर सकता हूँ। तो ये है कि डायरेक्ट Selection Tool जो है वो एग्जैक्टली एंकर पॉइंट को आप एक एंकर पॉइंट हो या दो एंकर पॉइंट हो, जितने भी आप सिलेक्ट करेंगे उनको आप सिलेक्ट करके उसको ड्रैग करके उसका शेप और पाथ चेंज कर सकते हैं। तो ये काम हो गया, आप समझ गए होंगे कि क्या फ़र्क है Selection Tool और डायरेक्ट Selection Tool में। उसके अलावा आपने देखा कि Shape Tool भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन-कौन से शेप हैं। इसमें पॉलीगॉन है, अगर मैं इनको डिलीट कर दूँ और फिर मैं आपको दिखा देता हूँ कि पॉलीगॉन टूल क्या करता है। पॉलीगॉन सबको पता है कि उसके सिक्स उसके आपको नज़र आ रहे होंगे एंकर पॉइंट्स। अब ये सिक्स एंकर पॉइंट्स हैं, इसमें भी मैं सेम काम कर सकता हूँ। मैंने टॉप के दो एंकर पॉइंट सेलेक्ट किए और मैंने इसका शेप चेंज कर दिया है। देखिए कितनी आसानी से मैं इसके सिंगल पॉइंट को सिलेक्ट करके इसकी शेप को मैं चेंज कर सकता हूँ अपनी मर्ज़ी से, जो कि Selection Tool नहीं कर सकता था। Selection Tool ओवरऑल ऑब्जेक्ट को बड़ा या छोटा कर सकता है, लेकिन उसकी शेप चेंज नहीं कर सकता, जो कि डायरेक्ट Selection Tool करता है, तभी इसका नाम है डायरेक्ट Selection Tool। तो ये देखें इसमें शेप भी आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। स्टार का भी आपको पता होगा क्या शेप होता है। शिफ्ट की की दबा के अगर आप स्टार बनाएंगे तो एग्जैक्ट एक्यूरेट शेप में आएगा। उसके अलावा आप अगर इन शेप के ऊपर पॉइंट्स भी देख सकते हैं कि कौन-कौन से आपको पॉइंट्स अवेलेबल हैं और कौन-कौन इनकी ओपेसिटी कितनी देनी है, कलर कौन सा देना है। कलर का मैंने आपको पहले बता दिया था, कलर आप सिलेक्शन में कोई सा भी सिलेक्ट करेंगे तो वो कलर पिक कर लेगा। फिल की जो विंडो है उसमें आपका कलर आ जाएगा जो आपने पिक किया है। स्ट्रोक की विंडो आपको पता है, अगर मैं इसको स्ट्रोक भी देता हूँ, ब्लैक का स्ट्रोक है, अगर मैं इसके साइज़ बढ़ा देता हूँ, इसको आ, मैं समझ लें कि इसको वन से मैं इसको टेन कर देता हूँ अगर, तो ये देखें इस पर स्ट्रोक भी आ गया है। तो ये एक आपने कलर देख लिया, फिल आपका कलर शो करता है, स्ट्रोक आपका जो बॉर्डर लाइन होती है वो शो करता है। हमने क्रिएट किया कोई भी पाथ, उसको अगर सिर्फ बड़ा और छोटा करना है तो Selection Tool काफ़ी है उसके लिए। अगर उसके पॉइंट्स में भी आपको चेंजेस चाहिए कि आपको कोई नया पाथ बनाना है और तो फिर आपको डायरेक्ट Selection Tool की ज़रूरत पड़ेगी जो उसके पॉइंट से उसको, उसके एंकर पॉइंट से उसको चेंज कर सकता है। तो अब आपने देखा कि किस तरीके से हमने शेप क्रिएट किए और इन शेप को जो है वो आपको मैंने बताया कि डायरेक्ट Selection Tool किस तरीके से इनके एंकर पॉइंट्स को, अगर हम इस वाले डिलीट कर देते हैं पाथ को, अब देखें ये एंकर पॉइंट अभी भी हमारे पास शो हो रहा है और ये देखिए मैं सिंगल सिंगल एंकर पॉइंट को क्लिक करके उसका शेप किस तरीके से मैं चेंज कर सकता हूँ अपनी मर्ज़ी से उसके एंकर पॉइंट से। तो आपने देखा कोई भी आपको पाथ बनाना हो और फिर उसमें कोई चेंजेस करनी हो तो वो आप इजीली जो है वो डायरेक्ट Selection Tool से कर सकते हैं। हमारे पास एक हैंड टूल भी है, अगर हम इसको जूम करें और हमें फिर मूव करना हो तो हम हैंड टूल को सिलेक्ट करके इसको मूव करा सकते हैं अपने जो हमारा कैनवस है या हमारा जो वर्किंग एरिया है। और आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, कंट्रोल माइनस से जूम आउट होता है, कंट्रोल प्लस से जूम इन होता है। और अगर हैंड टूल अगर आपको सेलेक्ट नहीं किया और आपको हैंड टूल चाहिए तो जस्ट आप स्पेस बार का बटन प्रेस करेंगे, जब तक आप प्रेस रखेंगे तो आपके पास हैंड अवेलेबल होगा और आप इसको कॉर्नर से आप इसको कोई चेंजेस करनी है या फिर और जूम करके इसको देखना है और मूव कराना है अपने ऑब्जेक्ट को, तो आप वो हैंड टूल से वो काम कर सकते हैं। और कंट्रोल ज़ीरो से आपको पता है कि फिट टू स्क्रीन हो जाएगा। तो इस वीडियो में आपको मैंने Shape Tools भी बता दिए कि किस तरीके से जो शेप से आपके पाथ बनते हैं और उस तरीके से उनकी चेंजेस किस तरीके से होती हैं, कलर किस तरीके से आप उसको फिल कर सकते हैं, स्ट्रोक का कलर आप किस तरीके से उसमें फिल कर सकते हैं। और डायरेक्ट Selection Tool भी मैंने आपको बता दिया, जो कि आप पॉइंट से, इनके एंकर पॉइंट से आप कहीं भी उसको यूज़ कर सकते हैं और उसके कोई भी उसका शेप जो है वो चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कुछ और टूल्स के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक इसको आप ट्राई कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।